स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे Industrial Control Panels के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि इसकी ज़रूरत क्यों है, कि इस तरह का ऊटपटांग चीज़ Industrial Control Panel का ज़रूरत क्यों है। तो बहुत सारा चीज़ जो है हमारी दुनिया में चलता है, चाहे वो फैक्ट्री लाइन में हो, चाहे वो असेंबली लाइन में हो, चाहे वो प्रोडक्शन में हो, सीएनसी में हो, किसी भी चीज़ में उसे बहुत सारा चीज़ लगता है। अब बात है बहुत सारा चीज़ को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारा और चीज़ लगता है। यहाँ समझना ज़रूरी है कि आपके पास मोटर है, ये मोटर से ये काम हो रहा है, बात है उसको कंट्रोल कैसे करेंगे। फिर होगा कि उसको कंट्रोल कर रहा है लेकिन उसके साथ एक ट्रांसफार्मर भी कंट्रोल करना है, फिर आपको उसके साथ कई सारे सेंसर्स को भी देखने हैं। तो हिसाब ये बनता है कि आ, हर चीज़ को कंट्रोल करना, ड्राइव करना और सेफ गार्डिंग, यानी कोई फॉल्ट हो तो साफ से बंद हो जाए, कोई इमरजेंसी बटन आए साफ साफ बंद हो जाए। आपको एक सेंट्रल लोकेशन चाहिए जहाँ पे ये सारा काम हो रहा है। तो और इसका मेन काम होता है कि लोगों और इक्विपमेंट दोनों को बचाना है। तो बोले भाई इक्विपमेंट को क्या प्रॉब्लम है, बात है जैसे इंसान जो है काफ़ी क्लमजी काइंड ऑफ आर्किटेक्चर है, और ये समझिए कि हमारे स्किन से बहुत सारे ऑयल्स निकलते हैं, तो अगर इलेक्ट्रॉनिक चीज़ पे अगर हम लोग का बार बार हाथ पड़ता रहा, देखते देखते चीज़ ख़राब हो जाता है। और ये समझिए कि ये चीज़ों से हम लोग को भी नुकसान है, हमें और ये मशीन्स को भी हमारे से नुकसान है। तो ये दोनों के बीच में एक बैरियर होना चाहिए कि नहीं भैया तुम दोनों एक दूसरे से प्यार मोहब्बत ना करो जब तक ज़रूरत ना हो। तो वो बैरियर का काम ये इंडस्ट्रियल कंट्रोल बॉक्स करता है। और इससे लोग भी बचते हैं क्योंकि खुला तार से टच होने का चांसेस नहीं है। मतलब ये सब में पूरी कोशिश की जाती है एकदम कम रहे, लेकिन कहीं ना कहीं तो मेन इनपुट रहेगा, वहाँ पर हो सकता है खतरा। तो हिसाब वही समझिए। और ये सेंट्रल फॉर मैनेजमेंट के तौर पर बिहेव करता है, यानी कि जहाँ पे आप प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल आप सुनते हैं जो लगा के फैक्ट्रीज चलाया जाता है, वो कहाँ पर लगाया जाता है फिजिकली, वो कहाँ लगाया जाता है। आप कंप्यूटर से कहीं पे भी उसे कंट्रोल कर लो, लेकिन हार्डवेयर कहाँ लगा है, ये सब इस बॉक्स के अंदर लगता है। तो भाई समझिए, क्योंकि ये सेंट्रल लोकेशन के तौर पे बनाया जाता है कि सारा कंट्रोल ऑब्वियसली जिस मशीन का है या जो फैक्ट्री का है वो सारा इसी में लाया जाएगा। और इससे सर्विसिंग और रिपेयरिंग भी काफ़ी आसान हो जाता है, यानी कि फॉल्ट कहाँ है तुरंत पता चलेगा, इसके अंदर फॉल्ट है या आपका मशीन बिगड़ा, मशीन बिगड़ा है, यहाँ से आप आराम से डिस्कनेक्ट करके उस मशीन को बदल दीजिए, नया लगाइए, वापस आपका फैक्ट्री चलने लगेगा। या अगर मशीन सही है और यहाँ पर फॉल्ट हुआ, इसको बंद करके इसमें सामान बदल दीजिए। दो अलग अलग रहने से ऐसा नहीं होता कि पूरा पूरा चीज़ फेंको। तो मतलब जैसे हम लोग घर में बहुत सारे छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक्स रहते हैं, आपका वॉशिंग मशीन कर लीजिए, तो वो सब ऐसा बनाया जाता है कि कुछ भी हो पूरा फेंको। लेकिन इंडस्ट्री में वैसा काम नहीं चलेगा ना सर, कई कई लाख का इक्विपमेंट स्वाहा हो जाएगा वैसे करेंगे तो। तो हिसाब यही रहता है कि हर चीज़ को जितना अलग बनाया जा सके करें। जैसे अगर आप लोग घर में एसी देखते होंगे, हर चीज़ इंटीग्रेटेड रहता है, कुछ भी आप अलग से नहीं करते। जबकि वही अगर आप इंडस्ट्रियल एसी देखेंगे जो होटल्स में लगते हैं या उससे भी बड़े बड़े जगह में देखें, हर एक चीज़ का कॉन्ट्रैक्टर वो बाहर से खुला दिख रहा है। ऐसा क्यों है? ताकि अगर कॉन्ट्रैक्टर खराब हो जाए, होता है धूल गर्दा से हो या डैमेज करने से हो या कुछ भी होने से खराब हो, आप बदल दो उसको। तो वही सब के कारण के लिए ये सबके लिए एक बॉक्स की जरूरत पड़ती है कि जहाँ पे ये सब चीज़ को शांति से रख दिया जाए। अब बात करते हैं इसके Design के बारे में। तो इसका Design ये समझिए कि हर किसी को अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। जैसे कि मान लीजिए आप एक छोटा सीएनसी बना रहे हैं, उसका अलग रिक्वायरमेंट होगा। आप एक बड़े बिल्डिंग का पावर डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, उसका अलग होगा। हम लेज़र कटर चला रहे हैं, उसका अलग रिक्वायरमेंट होगा। हर का अलग-अलग रिक्वायरमेंट होगा। तो उसके हिसाब से जैसे आप मोबाइल टावर पर काम कर रहे हैं, पावर डिस्ट्रीब्यूशन में काम कर रहे हैं, सीएनसी कंट्रोल या ऑटोमेशन सिस्टम पर काम कर रहे हैं, हर के लिए अलग-अलग रिक्वायरमेंट होगा, उसके हिसाब से बॉक्स Design किया जाता है। ये काफ़ी कस्टम होता है। आप और हमें देख के लगता है अच्छा ये खरीद लेते हैं, और बात सही ऑब्वियसली खरीद ही रहे हैं, लेकिन बात है जितनी भी कंपनीज इसको सेल करती हैं वो आपसे पूछेंगे कि आपको क्या साइज़ का चाहिए। मतलब जनरली होता है कुछ कुछ साइज़ मतलब स्टैंडर्ड है कि ये साइज़ स्टैंडर्ड है और इसमें आपका इतना काम हो जाना चाहिए, तो उस हिसाब से स्टैंडर्ड्स हैं। लेकिन काफ़ी केसेस में, खासतौर पर बड़े केसेस में घूम फिर के होता है भैया फ़ोन करके आपसे पूछा जाएगा आपको किस साइज़ का चाहिए, कितना उसका डेप्थ होना चाहिए, कितना उसका हाइट होना चाहिए, कितना उसका, और कितने उसमें वेंट्स होने चाहिए, कितना उसमें इंग्रेस एंड आउटग्रेस पॉइंट होने चाहिए, मतलब कितना जगह पे केबल ग्लैंड्स लगाने का जगह देना है, वो सब मतलब बनाया जाता है कस्टम। तो और अगर नहीं होता है तो कई जगह मॉड्यूलर बॉक्सेस के अप्रोच लिए जाता है। जैसे उनको पता है कि देखो एक एमसीबी इतना बड़ा आएगा तो उसके लिए एक डेडिकेटेड बॉक्स है, फिर आप उसके ऊपर अच्छा भाई देखो आप कितने घर को दे रहे हो, दस घर को दे रहे हो तो इतना बड़ा सा हम स्लॉट आपको दे दे रहे हैं। अगर आपको उससे भी काम नहीं चला और चाहिए, ठीक है ये बीसवां स्लॉट आप साइड में लगा दीजिए। ऐसे ऐसे करके मॉड्यूलर करता है। तो ये समझिए कि हर का ज़रूरत अलग होता है, उसके हिसाब से बनाना होता है। अलग अलग कंपनी अलग अलग ढंग से मैन्युफैक्चर करती है। और बॉक्स का Design Design मतलब जो है बाद में नहीं किया जाता है, जिस टाइम आप डिसाइड कर रहे हो उसी के हिसाब से कर रहे हो। क्योंकि मान लीजिए इतना बड़ा आप जगह देख रहे हैं, फैक्ट्री फ्लोर में हर स्क्वायर फीट का दाम बहुत ज़्यादा होता है, तो उसके हिसाब से आपको सोचना पड़ेगा कि बहुत ज़्यादा ये बना दिए लेकिन अब उसमें भी आपको नुकसान होगा। तो वो सब सोच के Design फेज में ये इंटीग्रेटेडली Design किया जाता है। जैसे आप सीएनसी बना भी रहे हो कोई बड़ी कंपनी का, आ, मतलब ऐसा नहीं कि बस कुछ भी कर दो, आप ढंग से बना रहे हो तो बॉक्स के साथ Design करोगे कि ये बॉक्स का है, क्योंकि उसको भी आपको ट्रांसपोर्ट करना पड़ सकता है। और अगर आप मान लीजिए कोई बड़ी कंपनी चला रहे हैं और उसमें आप टूल्स दे रहे हैं कि मेरा टूल्स गुजरात में, में बनता है, हम उसे कलकत्ता, दिल्ली, चेन्नई हर जगह बेच रहे हैं, लेकिन बात है कि अगर बॉक्स आपका गड़बड़ाया तो आप क्या चाहते हो कि आप चाहते हो कि कस्टमर मैं भेजूं किसी रिप्रेजेंटेटिव को जो वहाँ जाके ठीक करे, या उनसे बोलूं देखिए सर हम आपको एक बॉक्स भेज रहे हैं, वो ये बॉक्स आप लगा के काम कीजिए, उसे हमें भेज दीजिए, हम उसे सर्विस करके किसी और कस्टमर को दे देंगे। वो भी आपको सोचना पड़ेगा कि क्या वो ट्रांसपोर्ट हो सकता है कि नहीं। तो Design फेज में ठंडे दिमाग से बैठ के लोग Design करते हैं इसको, और पार्ट सिलेक्शन जो है वो डिसाइड करता है कि कितना बड़ा कितना चौड़ा होगा। क्योंकि जैसे मान लीजिए बहुत सारा बॉक्स है जहाँ पे सिर्फ पावर डिस्ट्रीब्यूशन है, कुछ नहीं, कोई खास नहीं, बस कॉन्टैक्टर्स हैं थोड़े सा है तो, और ज़्यादा नहीं है, तो कॉन्टैक्टर्स में जो कॉइल होती है उतनी हीट नहीं होती है, तो इसमें आपको पावर्ड कूलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आराम से वो काम कर रहा है, उसके हिसाब से आपने सोचा। लेकिन फिर मान लीजिए आपने सीएनसी ड्राइवर लगा दिया उसके अंदर, फिर खूब सारे आपने रिलेज लगा दिए, खूब सारे, खूब भरपूर मात्रा में ये भी लगा दिए वो भी लगा दिए, अब तो इसमें आपको फोर्स कूलिंग चाहिए होगा ताकि वो ओवर हीट नहीं हो, नहीं तो अगर आप दरवाज़ा बंद किए अंदर का सारा पार्ट सुहा हो जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि Design के टाइम में अपने बॉक्स Design करते हैं और उसमें क्या-क्या उस, उसका साइज़ जो बनेगा, उसमें कितनी जगह होगी, वो सब उसमें लगने वाले कंपोनेंट्स डिसाइड करेंगे। आपका कॉन्ट्रैक्टर है, कॉन्ट्रैक्टर का क्या आप ऑक्सिलरी उसके साइड में लगा रहे हैं कि उसके ऊपर लगा रहे हैं, ऊपर लगा रहे हैं तो ऊंचाई बढ़ जाएगी, तो उसके हिसाब से आप डिसाइड करोगे। तो ये समझना, Design के टाइम में Design किया जाता है, ऐसा नहीं बस खरीद लो। छोटे छोटे Case में आप खरीद सकते हो, या काफ़ी लोग प्रोजेक्ट Design करने के टाइम में अच्छा कौन सा Case अवेलेबल है उसके हिसाब से मैं Design करता हूँ। एकदम ये इंटीग्रेटेड प्रोसेस है, आसमान से नहीं किया जा सकता।
अब इसके Case को अच्छे से समझने की कोशिश की जाती है। जनरली मेटल ही चूज़ किया जाता है, प्लास्टिक भी आपको मिल सकता है। आजकल काफ़ी लोग प्रेफर करते हैं प्लास्टिक का दाम कम होता है और मोटा प्लास्टिक बनाने में ये फ़ायदा होता है कि इंग्रेस प्रोटेक्शन अच्छा मिलता है उसमें। यानी कि अगर आपको ये बनाना है कि ऐसा बना दो कि इसमें कोई धूल गर्दा ना हो, ये सब नहीं हो और ड्रिल मैं आराम से अपने हिसाब से कर सकूँ ताकि केबल ग्लैंड मुझे जहाँ ज़रूरत है वहाँ वो लोग प्लास्टिक प्रेफर करते हैं। लेकिन मेटल ही जनरली प्रेफर किया जाता है क्योंकि लंबे समय तक टिकने का उसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। क्योंकि समझिए प्लास्टिक ऑलमोस्ट हर चीज़ बर्दाश्त कर सकता है मेटल से अच्छा, सिवाय धूप के। प्लास्टिक को धूप बर्दाश्त नहीं होता है क्योंकि प्लास्टिक में जो पॉलीमर्स होते हैं अल्ट्रावायलेट रेडिएशन उसे तोड़ सकता है, मतलब मॉलिक्यूलर लेवल पर उतर के तोड़ सकता है। मेटल उस मामले में बेटर है। मेटल को अगर आप पेंट कर दिए तो ऑलमोस्ट उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और उसके हिसाब से आप डिसाइड करोगे कि उसमें गैस्केट और फिल्टर कितने लगाना है, क्योंकि आप जैसे कई जगह पे मोबाइल टावर का देखते होंगे बॉक्स है बाहर है, लेकिन उसमें गैस्केट रहता है ताकि वो पूरी तरह से सील रहे। आप बोलेंगे उसमें तो एयर इनटेक है तो भी पानी अंदर नहीं जाएगा। मैंने नीचे वीडियो दे दिया है। लोग ऐसा Design करते हैं कि अगर जो फिल्टर है उसमें पानी ट्रिप करके नीचे निकल जाए, वो अंदर नहीं घुसे। मतलब आपका बॉक्स खुला हवा में है, उसमें बारिश हो रहा है, पानी पड़ रहा है, धूप पड़ रहा है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, अंदर सूखा रहेगा। तो उसके हिसाब से आप Design करो इंग्रेस प्रोटेक्शन। और आप ये चेंज कर सकते हो, जैसे कि मान लीजिए आप शिप में काम कर रहे हो तो शिप में ऐसा बनाया जाता है कई कई केसेस में, हर केसेस में नहीं लेकिन कई केसेस में Design किया जाएगा कि नहीं भैया ये डूबा रहे तो भी चले। जैसा मान लीजिए उसको है कि यहाँ पे पानी लीक होने का चांसेस है, तो ऐसा Design करेंगे कि भैया पानी डूब भी जाए तो भी ये फुल्ली वर्किंग रहे, मतलब यानी सबमर्जिबल कंडीशन में भी ये काम करता रहे। तो ये समझना ज़रूरी रहती है। और स्ट्रेंथ और साइज़ जो है कितना मजबूत होना चाहिए, कितना टिकाई होना चाहिए, वो आपका कंपोनेंट सिलेक्शन पर है। जैसे मान लीजिए आप एक छोटा सा मतलब सीएनसी बना रहे हैं तो उसके लिए छोटा सा ही बॉक्स है, आपका काम चल जाएगा और पतला सा शीट मेटल इस्तेमाल किया जाएगा जो एक मिलीमीटर का हो। लेकिन वहीं कुछ आप बड़ा बना रहे हैं जो बम बम मात्रा में वजन हैंडल करेगा, जिसको लोग मतलब ठोकेंगे पीटेंगे, अब बोलेंगे ठोकेंगे पीटेंगे, इसका पैनल के ऊपर काफ़ी सारे बटन्स रहते हैं और इंडस्ट्रियल केस में बड़े बड़े बटन इस्तेमाल किए जिसको गलती से कोई ना छेड़ दे तो भटांग भुटिंग भटांग करने वाले अगर रहेंगे तो उसे आपको सोचोगे भैया दो मिलीमीटर का दे देते हैं, नहीं तो टिकेगा नहीं ये लोग के हाथ में। वही रहे, कुछ कुछ केस में लोग प्लास्टिक से ही काम चला लेते हैं, मान लीजिए सस्ता है, छोटी सी लेज़र कटिंग मशीन है, आराम से आप सस्ते से निपटा सकते हो। तो ये समझिए कंपोनेंट सिलेक्शन आपका डिसाइड करता है यहाँ पे कि क्या कितना रहेगा और आप कहाँ पे रखना चाहते हो। बिल्डिंग के अंदर रखना चाहते हो उसका रिक्वायरमेंट आसान हो जाएगा, बाहर खुले में रखना चाहते हो रिक्वायरमेंट भारी हो जाएगा। अब फिर बात करते हैं ACCESSORIES में, मतलब कि मैं तो अभी तक आपको सिर्फ डब्बा बताऊँ, डब्बा के अंदर क्या लग रहा है, क्योंकि प्रोडक्ट्स को हटाइए, वो प्रोडक्ट्स आपको लगाना ही था, वो खुले आप लगाते या किसी जगह पे लगाते हो बात अलग है, जगह बॉक्स के अंदर है लेकिन उसको ऑर्गेनाइज करना मुश्किल हो जाता है। तो उसको ऑर्गेनाइजेशन करने के लिए जनरली रिमूवेबल बैक पैनल दिया जाता है, यानी कि आप कोई भी बड़े इंडस्ट्रियल बॉक्स लेंगे, कुछ कुछ केस में खासतौर में पावर इलेक्ट्रॉनिक्स केस में ऐसा नहीं दिया जाता क्योंकि उनको पता है कि आप इसी तरह का एमसीबी लगाओगे, यही तरह का पैनल यूज़ करोगे, तो उसमें वो दिमाग नहीं खाते हैं। लेकिन अगर आपका इंडस्ट्रियल है जहाँ पे आप Design कर रहे हो, जैसे कि मैं ये पीएलसी लगाऊंगा इसके हिसाब से करूँगा, तो अगर आपको ये सब खुद से Design करना है तो लोग कंपनी कहते हैं भैया ये बॉक्स है, इसके अंदर एक पैनल है, आप पैनल ही निकाल दो। बोलेंगे ऐसा क्यों किया जाता है? पैनल निकालने से फायदा होता है कि उसके ऊपर कोई बैठ के इंजीनियर Design कर सकता है कि हाँ हमारा ये ये रिक्वायरमेंट है, हमें इतने कॉन्ट्रैक्टर्स चाहिए, हमें इतने मोटर ड्राइवर्स चाहिए, इतने हीटर, इतने कूलर, ये इतना कंट्रोल बॉक्स, उसके हिसाब से वो Design कर लेगा। और बॉक्स के अंदर काम करने में उतना आसान नहीं रहेगा, बाहर रहेगा तो आराम से कर सकते हैं।
फिर आपका कूलिंग और हीटिंग के हिसाब से जुगाड़ किया जाता है। बोलेंगे हीटिंग का क्यों ज़रूरत है? बात है इंडिया में ठंडा नहीं पड़ता तो हम लोग को समझ नहीं है, बाहर जगह पर ठंडा पड़ता है। और कुछ कुछ केसेस में आप गर्मी इतना रखना चाहते हो कंडेंसेशन ना हो, खासतौर पे हाई ह्यूमिडिटी इन्वायरमेंट में देखना पड़ता है। तो आप ऑब्वियसली कंपोनेंट भी वैसा चुनो है, मान लीजिए अपने नॉर्मल कंपोनेंट आते हैं फिफ्टी डिग्री सेल्सियस तक बम बम रहेंगे, लेकिन आप ऐसा जगह पे हो जहाँ कंडेंसेशन का आप हीट से उसको हटाना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो भैया ऐसे कंपोनेंट्स का तो सेवेंटी वन डिग्री सेल्सियस के लिए रेटेड है और जो टेम्परेचर है चेम्बर के अंदर का वो इतना हाई रखो कि वहाँ कंडेंसेशन ना हो सके। तो वो ऑफकोर्स डिसाइड किया जाएगा, लोग बैठ के काम करेंगे। तो कूलिंग तो आपको कॉमन, ये तो इंडिया में सबसे ज़्यादा होता है, हर जगह पे इनटेक फैंस रहेंगे, उस पर खूब सारा अच्छा सा मतलब वेंट जो बनाया जाता है ऐसा एंगल रहता है कि पानी नीचे से अंदर ना घुसे, और उसके बाद घुसे भी मतलब थोड़ा सा छिट्टा उट्टा जिसे कहते हैं वो पड़ने पर भी अंदर ग्रिल रहता है जो उसको नहीं भैया आप नीचे आ जाओ। तो ऐसे ऐसे करके दो तीन परत है। प्लस वो फ़ैन क्या हर टाइम चलेगा? नहीं, जनरली कोई नहीं चलाना चाहता। क्यों? क्योंकि अगर आप फ़ैन दिन में चला रहे हो उसकी बेरिंग्स बोल जाएगी, कॉइल ओवरहीट हो जाएगा, आज नहीं तो कल हो ही जाएगा। तो हिसाब ये रहता है कम से कम चलाओ। बिजली को आप हटा भी दो, लेकिन आप चाहोगे ना कि आपका फिल्टर जो है जाम ना हो। कैसे जाम नहीं हो? कि भैया दिन में तो बहुत गर्मी होती है लेकिन रात को ठंडा पड़ जाता है, रात को बंद कर दो, रात को चिल करो, कोई टेंशन नहीं है। तो उसके हिसाब से आपको Design में डाला जाएगा कि कूलिंग और हीटिंग वेंट कितना है, कहाँ पे है। फिर केबल ट्रंक डाली जाती है, केबल ट्रंक इस तरह का आता है और यही सब केबल ट्रंक के बिना आपका वायर मैनेजमेंट एकदम झंखाड़ हो जाएगा, दिमाग खराब हो जाएगा। ये केबल ट्रंक, और इसमें ये जो स्लॉट दिख रहे हैं ये ऐसा रहता है कि कहीं से भी आप तार निकाल सकते हैं। तार सब इसमें रखिए और जहाँ से ज़रूरत है, मतलब इसके नीचे कॉन्ट्रैक्टर है बस वहाँ से निकाल दीजिए, जिसके नीचे पीएलसी है उसके नीचे से निकाल दीजिए। और कुछ कुछ केस में होता है कि अगर मान लीजिए आपका पतला उसमें नहीं आ रहा है, ये सब दांत जो बनाए जाते हैं ऐसे रहते हैं कि आप तोड़ सकते हो कि मान लीजिए आपका कहीं थ्री फेस का मेन केबल है जो मोटा तगड़ा है, आराम से एक दो दांत तोड़ दीजिए ताकि अच्छे से निकल जाए। केबल ट्रंक वायर मैनेजमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होता है। फिर आपका समझिए पैनल इंटरफेस भी लगाया जाता है, जो इसके दरवाज़ा होता है, ढक्कन होता है, उस पर खूब सारा स्विच, बटन, लाइट, मीटर, ये सब खूब लगाया जाता है। पैनल में आजकल तो ह्यूमन इंटरफेस भी दे देते हैं, जो कि आजकल आप लोग देखते होंगे जनरेटर में खूब आने लगा है कि उसमें सब दिखाता रहता है कि कितना फ्रीक्वेंसी है, कितना वोल्टेज है, कितना के चल रहा है, आरपीएम कितना, वो सब दिखाने लगते हैं। और कलर कोडिंग की जाती है। और यहाँ पे मैंने अभी बहुत टाइम पहले बनाया, हीट श्रिंक ज़रूरी है, क्रिम्प ज़रूरी है, आपका लेवल मार्किंग भी बहुत ज़रूरी है। वो इसलिए जैसे कि काफ़ी जगह पे कलर कोडिंग में सीरियसली ली जाती है। जैसे कि आप बड़ा इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो एक कॉमन मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि यहाँ पे ऐसा होगा कि भैया आपका डिजिटल जितना भी वायरिंग है, यानी डिजिटल सेंसर से जितने रीड ले रहे हैं, जिसका ऑन या ऑफ ही आउटपुट होगा, वो सबको ब्लू कोड कर दिया है। और जितना का ये है कि भैया वाइट है आ, तो वो क्या सेंसर ले रहा है, वो ले रहा है आपका आराम से वाइट को सिर्फ इसी Case में यूज़ किया जाएगा कि जहाँ पे एनालॉग है, ताकि कोई भी इंजीनियर दूर से देखे कि भैया एनालॉग में आ, मेरा कुछ गड़बड़ आ रहा है, मतलब सिर्फ रेटिंग नहीं दे रहा, यानी कि वायरिंग गड़बड़ हुआ है या प्रोडक्ट बिगड़ गया, तुरंत पता चलना चाहिए। इसीलिए सबके तार में नाम करने में टाइम लिया जाता है, आपका कलर कोडिंग में टाइम लिया जाता है। ये सब टाइम जितना स्पेंड किया जाएगा Design फेज में, आने वाले उतने साल तक को आपको शांति रहेगी। क्योंकि ये समझना ज़रूरी है, चीज़ बना लेना बच्चों को खेलने का चीज़ है, चीज़ ऐसा बनाना जिसे आने वाला कोई भी इलेक्ट्रिशियन, कोई भी इंजीनियर, कोई भी सर्विसमैन, कोई भी टेक्नीशियन आराम से, अच्छा ये है, अच्छा सर, अरे सर जी क्या रो रहे हो, आपका ये पावर सप्लाई उड़ा है, इसको ऐसे खोलो, हटाओ, फेंको, लगाओ नया, काम खत्म सर, चलिए सर काम कीजिए। और इसीलिए आप देखते होंगे सारे ब्लॉक्स पे एकदम टाइम लेके नंबर क्यों लिखा जाता है, बात वही है। अगर आप यहाँ पे टाइम स्पेंड कर देते हैं, एक बार अच्छे से मार्क कर देते हैं, एक बार पूरी अच्छी तरीके से लॉजिक बना लेते हो कि हाँ हमारा ये है, तुरंत देख पाएंगे, तुरंत सर्विस करवाएंगे। क्योंकि समझिए फैक्ट्री वाले जैसे इक्विपमेंट्स होते हैं सालों साल चलना होता है, वो घर का वॉशिंग मशीन नहीं है कि चार पाँच साल चला उसको फेंको, वो सालों साल चलना होता है। कुछ कुछ केसेस में आपको आराम से इंडस्ट्रियल बॉक्स दिखेंगे जो कि अब कारखाना में आ रहा है, भैया नाइनटीन सेवेंटी का है ये। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। ये सब ऐसा बनाया जाता है और पूरी कोशिश की जाती है। जैसे DIN RAIL क्यों देते हैं, क्योंकि पता है कोई भी कंपोनेंट ऐसा नहीं बन सकता जो कभी ख़राब ना हो, तो DIN RAIL में कंपोनेंट लगाया जाता है। क्यों भैया? कंपोनेंट उड़ा पटाख से सारे केबल फेल रहते हैं, खोलिए, हटाइए, स्क्रू ड्राइवर से खींचिए, पटाख से निकाल के फेंकिए, नया लगाइए। और डाउन टाइम भी इससे कम हो जाता है, कितना जल्दी आप इसे रिपेयर सर्विस कर सकते हैं, ये सारे ACCESSORIES का काम होता है। और रिले के केसेस में भी मैंने बताया, आपका कॉन्टैक्टर के केसेस में ऑक्सिलरी लगा के उसमें लाइट सब दिए जाते हैं कि ऑफ है तो ऑफ है, आपको दिख रहा है, क्योंकि आप कंफ्यूजन नहीं चाहते हो कि मेरा पावर कट है कि ऑफ है। ये कभी कंफ्यूजन नहीं चाहते कि पावर कट किया गया है कि ऑफ है। इसीलिए ऑफ के केसेस में भी सारे में बल्ब रहते हैं कि नहीं भैया ऑफ है, यानी किसी ने सिग्नल भेजा है कि ऑफ रखो। तो ये सब समझना जरूरी है। ACCESSORIES में पूरा मेहनत किया जाता है और वही डिज़ाइनर, काफ़ी लोग डिज़ाइनर के काम यही रहता है कि इसको ढंग से करो। Terminal blocks क्यों दिए जाता है? Terminal blocks इसलिए जाता है कि बॉक्स आपको इंडिपेंडेंटली शिफ्ट किया जा सके और उसके अंदर आपको जितनी चीज़ जोड़नी है वो आप Terminal ब्लॉक पे जोड़ो। ये आप समझिए सर्वर में पैच पैनल होता है ना, कि मतलब आपका स्विच से पैच पैनल जोड़ा जाता है, पैच पैनल से बिल्डिंग जोड़ी जाती है, यहाँ पे भी Terminal ब्लॉक वही काम कर रहा है। अब बात करते हैं इसकी Commissioning, यानी कि फाइनली कस्टमर को दिया जाता है। तो हिसाब ये समझिए कि बहुत सारे लॉज होते हैं इस पर, हर देश में, इंडिया में भी है, यूएसए में भी है, अमेरिका, यूएसए बोल रहा हूँ, और उसके बाद आपका समझिए यूके में भी है, आपका जर्मनी में भी है, हर जगह लॉ होता है। वो आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी भैया यहाँ का क्या लॉ है, कैसे डिमांड करता है। और हिसाब ये समझिए कि जो क्वालिटी से बनाया जाता है, क्योंकि बोल रहा हूँ आपको बहुत सस्ता चाइनीज़ भी मिल सकता है, बहुत महंगा जर्मन भी मिल सकता है, तो दोनों में अंतर क्या होगा? क्योंकि काम तो दोनों करेंगे, नहीं तो वो बिकेगा ही नहीं, काम दोनों करेंगे, लेकिन अंतर आता है आपकी सर्विसिबिलिटी में, रिपेयरेबिलिटी में और मेंटेनेबिलिटी में। क्योंकि समझिए शुरू का कुछ साल आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप सिर्फ पीटोगे कि भैया मैंने क्यों इतना खर्च कर दिया ढंग का लेने में। लेकिन जैसे ही आपको सर्विसिबिलिटी करनी पड़ेगी कि भैया देखें कि सब चीज़ ठीक ठाक है, अच्छा एयर फिल्टर नहीं दिया था, अंदर कबाड़ भर गया है, अच्छा मेरा ये कॉन्टैक्टर स्वाहा होते जा रहा है क्योंकि धुआं उसमें घुस जा रहा है, धुआं एज इन लाइक डस्ट, बहुत महीन डस्ट घुस जाता है और वो स्वाहा कर देता है। आपका रिपेयरेबिलिटी की, अच्छा भैया ठीक है ये मतलब, अरे उसने वायर मैनेजमेंट ढंग से नहीं किया, मैं कहीं से केबल निकालने से तो केबल में फेरल्स नहीं है, वो नहीं कर सकता, दिमाग खराब हो जाएगा। तो वही समझिए रिपेयरेबिलिटी, मेंटेनेबिलिटी की आपको कल को हो जाए कि नहीं यार या पावर सप्लाई नया आ गया है, इफिशिएंट आ गया है, या मेरे को वोल्टेज बढ़ाना है, ट्वेल्व वोल्ट का सिस्टम चल रहा था, ट्वेंटी फोर वोल्ट पे जाना है, वो सब समझिए करने में दिमाग खराब हो जाएगा। बना के दे देना कस्टमर को, बच्चों को खेलने की चीज़ ऐसा बनाना कि कल को आप खुद ही उसको खोले, अरे ये तो ऐसे ऐसे करे, चलो यार सर क्यों आप बोलोगे, लेकिन बहुत टाइम लगता है ऐसा करने में। एब्सोल्युटली यही अंतर होता है जुगाड़ में और क्वालिटी में। क्वालिटी वाले जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे वो आप आराम से खोलोगे, आपका बीपी नहीं हाई होगा, आपका लगा, अच्छा ठीक है, ठंडे दिमाग से आप देखोगे अच्छा भैया यहाँ रिसेप्टिकल है, यहाँ पे आपका रिले बॉक्स है, यहाँ पे दूसरा डिस्प्ले बॉक्स है, उस पर इतना ये चल रहा है, यहाँ पे एमसीबीज है, आपको पंद्रह बीस मिनट के अंदर आप सब समझ जाओ क्या है, कोई खिच खिच, अच्छा ये उड़ा है, ठीक है, टेस्ट मारे, निकाले तार, खत्म, चलो लोड नहीं लेना है। तो ये समझना ज़रूरी है। यही दोनों के बीच का अंतर है। जुगाड़ होता है बस कोच दो, और क्वालिटी होती है कि नहीं भैया मैं दोबारा भी इसे छू सकता हूँ।
और प्रॉपर वायरिंग डायग्राम बना के देना होता है। मतलब ये जितने भी बॉक्सेस होते हैं उसमें आप देखते होंगे बुकलेट रखने का जगह क्यों दिया जाता है, वही है कि वो बुकलेट एक्चुअली आप लोग बुकलेट आजकल नहीं प्रिंट करते, मतलब लेज़र प्रिंटर से पूरा एक पेज प्रिंट कर देते हैं, वो रखा रहता है और उसमें लिखा रहता है कि भैया इस समय क्या क्या कंपोनेंट यूज़ किया गया है, उसका क्या क्या रेटिंग है, जो वायरिंग है वो कोड बनाना पड़ता है, जैसे कि एल आर थ्री एक्स। आप बोलेंगे एल आर थ्री एक्स का क्या मतलब है, भाई वो लिखा रहेगा बुकलेट में कि L R three X cable कहाँ से कहाँ जाता है। तो वही समझिए proper wiring diagram, cable numbering, ये सब जो है बना के एक बुकलेट में दे दिया जाता है। इसमें नहीं है लेकिन इस तरह के वाले में दिया जाता है, बुकलेट रहता है कि बुकलेट रखने का जगह, अगर आप कोई भी बॉक्स खोल रहे देख रहे हैं कि बुकलेट रखने का जगह है, वो इसीलिए क्योंकि बहुत जगह पे लॉ का रिक्वायरमेंट है कि मान लीजिए आपने बेच दिया कंपनी, आपकी कंपनी डूब गई, लेकिन जो बंदा इसको इस्तेमाल करे तो दस साल बाद भी इस्तेमाल कर सकता है, बीस साल बाद भी कर सकता है, तीस साल बाद भी कर सकता है, और तब उसको रिपेयर करना नहीं सर कोई किसी को पता नहीं, बैठ के पूरा से इसको रीडू करो, तो इसीलिए बुकलेट दी जाती है, इसीलिए आपको देखिएगा खांचा दिया रहता है डालने के लिए। और वही समझिए इंटेंडेड एनवायरनमेंट में टिकना चाहिए। जैसे कि ऑब्वियसली आपको लोग गलत कहेंगे कि अगर आप इंडोर बॉक्स को खरीद के बाहर डाल दिया और बोलते हैं अरे यार ये तो ख़राब हो गया, पानी अंदर घुसने लगा, नहीं सर वो तो आपकी गलती थी, लेकिन आउटडोर में पानी घुस रहा है, नहीं सर तब तो बॉक्स की गलती है। तो इंटेंडेड एनवायरनमेंट पे टिकना चाहिए। और बोलेंगे बहुत जगह पे आपको इंडोर में भी लोग वाटर प्रूफ वाला लगाएंगे, बोले ऐसा क्यों है? बात है खासतौर पे जो वुड की आजकल इंडिया में इतना काम हो रहा है, वुड सीएनसी बहुत ज़्यादा धुआं पैदा करता है, बहुत ज़्यादा डस्ट पैदा करता है, तो उसके लिए वो वाटर प्रूफिंग वाला ही लेते हैं ताकि उसमें डस्ट ना घुसे। लेकिन हाँ उसमें भी दिक्कत होता है कि उसमें फिल्टर बहुत जल्दी जल्दी जाम होता है, लेकिन हाँ उसमें अलार्म बज जाएगा कि भैया फ़ैन चल रहा है, अंदर का टेम्परेचर कम नहीं हो रहा और फ़ैन बहुत ज़्यादा एम्प खा रहा है, यानी कि बहुत ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन है, फिल्टर जाम हो चुका है, तो वो अलार्म बजा देगा भैया साफ़ करो फिल्टर तुम। तो वही समझिए Commissioning के टाइम भी आपको सोचना पड़ता है। और ये समझिए जुगाड़ कोई भी कर सकता है, क्वालिटी प्रोफेशनल करने में यही होता है कि आप आराम से सर्विसेबिलिटी, रिपेयरेबिलिटी और मेंटेनेबिलिटी आप आराम से कर सकते हैं। मेंटेन करने कोई बोले आपका बीपी नहीं आ जा रहे यार कैसे मेंटेन करें यार, बहुत किचकिच है, नहीं आराम से होना चाहिए। क्योंकि ये ये वही वाली बात होती है ना कि अंग्रेजी में कहावत है, failure to plan is planning for failure, तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। तो ये था मेरा छोटा सा ओवरव्यू इंडस्ट्रियल बॉक्स का क्या है, क्या हुआ है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों से शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कॉमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा जो मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।